और शतरपुर से आपको एक खबर दे दें, लाठी से पीट-पीट कर युवक की अत्या कर दी गई, पांच लोगों पर मार पीट कर हत्या का आरोप लगा है, फोले सब इसकी चानबीन कर रही है, महराजपुर के ग्राम धिकपुरा की घटना है तो युवक की अत्या कर दी गई है, पीट-पीट कर, फोले सब इस मामले में जाच कर रही है, पांच लोगों पर अत्या का आरोप है और अभिशेख सिंग हमारे साथ जुड़ गए है चतरपूर से हमारे सेवगी अभिशेख पाँच लोगों पर अत्या कारूप लगाए क्या और पता चल पाया है इसमें जी बिलकुर यह बड़ी गटना हुई है चतरपूर के जो महराजपूर थाने चेत्र के अंदर के डिकपूरा गाओं आता है जी गाओं में भी तनाहों का माफल है क्योंकि जो सामने वाला पक्ष है वो दलित पक्ष है और यह जो ठाकुर परिवार है इन लोगों में भी काफी गुसा तो पुलिस भी महां मौजूद है फिलाल पांचो आरोपी फरार हो गया है और पुलिस इन पर F.I.R. दरश करके और इनकी गरफतारी के लिए प्रियाजरत है किस मामले का विबाद था क्या इसके बारे में कुछ पता चला जी गाओं में यह जो पांचो लोग थे मंटू राज़र के घर के सामने से बार बार मोटर साइकले निकाल करके जा रहे थे और कुछ अला गुला कर रहे थे जिस पर इनों ने इसको रोका और रोकने पर विवाद हुआ तो पांचो लोगों ने जड़नों से पीटना शुरू कर दिया जब तक आसपास के लोग पहुंसते काफी ज्यादा मारपीट हो चुकी थी और गायल अबस्ता में जमने अस्पताल ले जाया गया तो यहां यह मिरत और यह कुल मलाकर विवाद गाउंदारी में मोटर ताइकल और रंगदारी दिखाने को लेकर हुआ है ऐसा समझ में आ रहा है भी शुक्रे आपका अस पूरे डिटेल पूरी जानका रिख ले तो जैसा विशेकम को बता रहे हैं पुलिस सब इस पूरे मामले में पांच आरूपी बताये गए हैं उनको पकड़कर इस पूरे प्रक्रण में जाज को आगे बढ़ा रही है फिलाल यह पूरा मामला सामने आन के बाद गाओं में तनाओ की स्तिय है